हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे एक ऐसे face serum बनाने का तरीका शेयर करने जा रही हूँ जिसे आप हर मौसम में और ऑलमोस्ट हर स्किन टाइप के लिए यूज़ कर सकते हैं। बस आपको इसकी क्वांटिटी में थोड़ा सा प्लस माइनस करना है और इसे आप किसी भी स्किन टाइप के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस face serum बनाने के लिए हमें चाहिए one teaspoon coconut oil, three tablespoon aloe vera gel, half tablespoon rose water, one teaspoon glycerin. पर ग्लिसरीन हम सिर्फ उनके लिए यूज़ करेंगे जिनकी स्किन या तो बहुत ड्राई है या फिर नॉर्मल स्किन वाले जो विंटर्स के लिए ग्लिसरीन को यूज़ कर सकते हैं, और दो कैप्सूल्स विटामिन ई के। तो मैंने इसमें ले लिया है वन टीस्पून कोकोनट ऑयल। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ड्राई है तो आप कोकोनट ऑयल की क्वांटिटी को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं या इसमें तीन चार ड्रॉप्स कैस्टर ऑयल की मिक्स कर सकते हैं। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप कोकोनट ऑयल की क्वांटिटी को और कम कर सकते हैं, लाइक हाफ टी स्पून या कुछ ड्रॉप्स सिर्फ। इसमें हम ऐड करेंगे three tablespoon aloe vera gel. मुझे एल वाओ ब्रांड के एलोवेरा जेल पसंद है तो मैं उसे ही यूज़ कर रही हूँ। आप जिस ब्रांड के एलोवेरा जेल पसंद करते हैं उसे आप डाल सकते हैं। आप नोट रखिए कि आप फ्रेश एलोवेरा जेल नहीं लेंगे, आप सिर्फ बॉटल्ड एलोवेरा जेल लेंगे, because इसमें थोड़े से प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जो आपके serum को भी प्रिजर्व करने का काम करते हैं। मैंने इसमें ग्लिसरीन और रोज़ वाटर भी डाल लिया है और अब मैं इसमें विटामिन ई के कैप्सूल्स को डाल रही हूँ। सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें आ गए हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो आप अपनी फिंगर से भी विस्क कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स करते रहेंगे तो आप देखिएगा धीरे धीरे ये अपना कलर, अपना टेक्सचर चेंज कर रहा है और ये इस तरह से एक serum टाइप टेक्सचर इसने ले लिया है। इसे हम एक क्लीन बॉटल जार में, या मेरे पास ये पंप बॉटल है, इसमें स्टोर करके रखें और आप किसी भी वेदर में, किसी भी सीज़न में और किसी भी स्किन टाइप के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। ये जो मैंने आपको क्वांटिटी बताई है ये नॉर्मल स्किन टाइप वालों के लिए है। ऑयली स्किन वाले अपने हिसाब से ऑयल की क्वांटिटी कम कर दें और ड्राई स्किन वाले ऑयल की क्वांटिटी को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दें। बेटर होगा अगर आप three to four drops castor oil की ऐड कर लें, बट सिर्फ ड्राई स्किन वाले। I hope आप ये serum ट्राई करें और आपको मेरा ये serum कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और ऐसी इंफॉर्मेशंस जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.